क्या कभी आप लोगों ने प्याज पे कोलगेट डाला है, नहीं डाला है तो इस वीडियो के देखने के बाद आप लोग तुरंत करें ये काम। Hello friends, welcome back to my channel. तो आप लोग कैसे हैं? आशा करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो रोज़ की तरह हम लेकर के आए हैं बहुत सारे ऐसे kitchen के हैं जिससे कि हम अपने बहुत सारे मुश्किल काम को आसान कर सकते हैं। देर ना करते हुए शुरू करते हैं पहली tips. पहली tips हमारी है कि जैसे इस तरह से हम इस प्रेस को जब भी प्रेस करने बैठते हैं तो कभी ना कभी गलती से इसमें कपड़ा चिपक जाता है, जिसकी वजह से ये काला काला हो जाता है। तो इसको जब भी कोई हम वाइट कपड़ा प्रेस करते हैं तो इसमें इसके थोड़े बहुत जो दाग हैं वो लगने लगते हैं। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, उसके लिए बहुत ही useful tips लेकर के आए हैं। अगर चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। अब इसके लिए एक छोटा टुकड़ा इस प्रेस की नाप के बराबर का हमें ले लेना है, जो फॉइल पेपर होता है। ये हमारे इस kitchen में ज़रूर मिलता है, सभी के kitchen में होता है। तो छोटा सा टुकड़ा लेकर के इस तरह से पूरी प्रेस को कवर कर देना है। अब ये जो है हमारा इतना अच्छा काम करेगा जिससे कि आप देखेंगे कि आपका कपड़ा बिल्कुल भी जैसे ना तो जलेगा और ना ही इसमें से जो कालापन है वो लगेगा। तो देखिए मैं वाइट ही शर्ट आपको करके दिखाती हूँ और ये बहुत अच्छे से प्रेस भी होती है, बहुत ज़्यादा हमें गर्म भी नहीं करना पड़ता है और ये आराम से हमारी प्रेस गर्म हो जाती है और अच्छे से कपड़ा हमारा प्रेस हो जाता है। तो देख सकते हैं कितने अच्छे से ये प्रेस कर रही है। तो ये ट्रिक आप लोग ज़रूर अपनाइए, क्योंकि जब भी कभी जल्दी में हो तो कपड़े प्रेस करने लगो तो गलती से कहीं ना कहीं चिपक ही जाता है, तो इस वजह से हमारा कपड़ा ख़राब हो जाता है। तो देखिए इसीलिए हम आपको पास से भी दिखा रहे हैं कि वाइट कपड़ा है और इसको हम इस तरह से करेंगे जिससे कि हमारा कपड़ा भी ना ख़राब हो और हमारा काम भी हो जाए। तो उम्मीद करती हूँ ये छोटी सी tips आप लोगों को ज़रूर पसंद आएगी। पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दिया करें। मैं आपसे बार बार कहती हूँ, आपका एक लाइक, एक कमेंट और एक शेयर मुझे आगे बहुत ही मोटिवेशन देता है कि मैं आगे इसी तरह की न्यू न्यू tips लेकर के आती रहूँ। तो देखिए ये कितनी अच्छी से ये हमारी शर्ट प्रेस हो जाएगी और एक भी सिलबट्टे नहीं रह जाती हैं। एक बार आप लोग ट्राई ज़रूर करना। जो जिसे नहीं प्रेस करना आता है वो तो ये ये ट्रिप ज़रूर अपनाएं, क्योंकि अगर गलती से कपड़ा चिपक जाए तो उसके लिए आप इस ट्रिक को अपनाएंगे तो आपका कपड़ा कभी भी प्रेस में नहीं जलेगा और ना ही ख़राब होगा। तो देख सकते हैं अब इससे आप ढेरों कपड़े आप प्रेस कर सकते हैं और ये हमारा हटेगा नहीं। उम्मीद करती हूँ ये tips आप लोगों को ज़रूर पसंद आएगी। तो जब बढ़ते हैं अगली tips के साथ कि इसको हम क्या करते हैं, ऐसे ही जल्दबाजी में डाल देते हैं जिससे कि हमारा वायर बहुत जल्दी ख़राब होने लगता है, जो ये तार है। तो इसको हम क्या करेंगे, इसमें इतना स्पेस होता है, इसी के अंदर इस तरह से हमें इसे फंसा देना है, ना रबड़ लगानी ना कुछ, और कम जगह में आ जाती है।
तो देख लेते हैं अगली tips हमारी क्या है। जैसे कि हम पिलो हमारी कभी कभी छोटी होती है और पिलो कवर हमारा बहुत बड़ा होता है तो उसके लिए हम क्या करें, क्योंकि छोटा पिलो कवर तो हमें नहीं मिलता है, पिलो कवर हमें बड़ा ही मिलता है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, देखिए अभी मैं आपको दिखाती हूँ किस तरह से ये काफ़ी छोटा है हमारे पिलो से। तो इसके लिए ये जैसे बच्चों की पिलो होती हैं उनके लिए हम अलग से तो पिलो नहीं ला सकते हैं, तो इसके लिए क्यों ना हम छोटा सा जुगाड़ अपनाएँ जिससे कि हमें ना सिलाई करनी पड़े और ना ही कुछ और ना काटना पड़े और बहुत आसानी से हमारा ये पिलो कवर इसी जो हमारा पिलो है उसी के बराबर हो जाए। तो देखिए इस तरह से अगर हम फोल्ड करते हैं तो ये देखने में गंदा लगेगा। तो चलिए इसको हम क्या करेंगे, जहाँ से हमारा पिलो है वहीं से हम इसको अंदर के साइड में फोल्ड कर देंगे। देखिए इस तरह से पकड़ करके दोनों साइड से हमें पकड़ लेना है और फिर बाद में इसको अंदर की तरफ इस तरह से थोड़ा सा हम झाड़ देंगे तो ये जितना भी है सारा का सारा अंदर चला जाएगा पिलो। जितना एक्स्ट्रा था वो सारा अंदर चला गया है। अब थोड़ा बहुत अगर एक आध इंच है तो उसके लिए कोई दिक्कत नहीं, वो देखने में भी अच्छा लगेगा और जब बहुत बड़ा होता है तो वो बहुत ही बेकार लगता है। अब चलिए हमें सिलाई ना करना पड़े उसके लिए आप क्या करिए, डबल टेप ले लीजिए और इसको दो जगह लगा दे लगा देना है और उसके बाद इसको अच्छे से दबा देना है। अब ये जो है अच्छे से चिपक जाएगी तो आपको सुई धागा की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब यही होता है जैसे कि बच्चे अकेले बाहर रहते हैं तो उनको सुई धागा कहाँ मिले, इसलिए आप इस छोटी सी tips अपना करके अपने बच्चों को भी बता सकते हैं कि पिलो की कवर अगर बड़ी हो जाए तो इस तरह से आप अपने पिलो को सही कर सकते हैं। अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करना। नेक्स्ट tips हमारी है इस तरह की बुक को लेकर के, कोई भी बुक हो, नई हो या पुरानी हो, कॉपी हो, जब भी हम इसको खोलने बैठते हैं या बच्चे खोलने बैठते हैं तो ये जल्दी से खुलता नहीं है। तो इसके लिए आप क्या करिए, बच्चों को एक tips बता दीजिए जिससे कि आपके बच्चे कॉपी खोलने में बिल्कुल भी समय ना लगे और कॉपी फटेगी भी नहीं, क्योंकि ऐसे अगर हम बहुत दबाव डालते हैं तो पेज फटने का डर रहता है। इसके लिए हमें चाहिए छोटी सी रबड़, जो हमारी ये पतली वाली रबड़ होती है, यही वाली रबड़ चाहिए। इसको हमें अच्छे से अपनी उंगली पे लपेट लेना है। चलिए अब हम इसको खोल करके दिखाते हैं कि किस तरह से ये अच्छे से काम करती है। और ये बच्चे के हम जब भी बच्चों को खोलना हो तो देखिए इस तरह से आप इसको पकड़ते चले जाएंगे और ये खुलते चली जाएगी। आशा करती हूँ ये भी tips आप लोगों के लिए बहुत ही यूज़फुल रहेगी। अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना। अगर लगे कि आपको चाहे जितनी कोई भी बुक हो, आप इस तरह से छोटी सी tips अपना करके आप इसको खोल सकते हैं। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट tips की तरफ। तो एक प्याज ले लीजिए, प्याज को हमें इस तरह से दोनों सिरे से अलग कर देना है और हमें चाहिए बीच वाला पार्ट जो होता है वही बीच वाला पार्ट चाहिए। तो इस तरह से काटने के बाद में चलिए अब बढ़ते हैं आगे। तो अब एक ले लीजिए कटोरी, कोई भी छोटी कटोरी या प्लेट ले लीजिए। उसके बाद में हम इसमें डालेंगे कोलगेट। तो देखिए छोटी कटोरी में इसको हम रख लेते हैं। ये बीच का पार्ट हमने अलग कर लिया है। प्याज हमारा जो होता है ये हमारे बहुत सारे कामों में आता है। तो इसको एक बार ये नुस्खे को ज़रूर आजमाइए। इसके ऊपर आप कोलगेट डाल दीजिए। अगर आपके पास रेड वाला है वो डालिए, नहीं तो जेल वाला जो होता है नहीं है तो आप यही कोलगेट को ले लीजिए और पूरे पे इसे अच्छे से हमें फैला देना है। थोड़ा सा कोलगेट डालना है, बहुत ज़्यादा नहीं डालना है। अगर ज़्यादा भी हो जाता है तब भी कोई बात नहीं। तो इस तरह से फैला देने से और उसके बाद में हम क्या लेंगे इसमें आगे आप लोग देखते रहिए। इसके लिए हमें चाहिए चार पांच लौंग चाहिए जो सभी के घर में मिल जाती है। तो इस तरह से इसी कोलगेट के ऊपर हमें लौंग डाल देनी है। अब आप लोगों के दिमाग में यही चल रहा होगा कि इस प्याज के ऊपर कोलगेट, कोलगेट के ऊपर लौंग, ये आखिर है क्या? तो आप लोग देखते रहिए, हम आगे आपको बताते हैं कि ये किस लिए हमें ये सारी चीज़ें चाहिए। डाल करके हमने रख दिया है। अब चलिए इसमें हमें चाहिए छोटी सी टुकड़ा जो होता है, एक दो टुकड़े हमें कपूर के चाहिए जो सभी के घर में मिल जाता है। तो देखिए दो टुकड़े हमने कर लिए हैं और इस तरह से इस पर डाल दीजिए। चाहे तो पाउडर बना के डाल दीजिए, नहीं तो ऐसे ही टुकड़ा रख दीजिए और उसके बाद इसको हम जला देते हैं। हाँ, अब इस समय बारिश में हमारे घर में कीड़े पतंगे बहुत आने लगते हैं। जैसे लाइट जलती है तो बहुत सारे छोटे छोटे कीड़े आ जाते हैं। तो उसके लिए ये रात के समय आप इसको जला दीजिए और जलाने के बाद में इसमें इतना धुआं निकलता है और इसकी स्मेल इतनी स्ट्रांग होती है जो कि आपके घर से सारे कीड़े पतंगे दूर हो जाएंगे और आपके घर में एक भीनी सी खुशबू भी आती है, क्योंकि कहते हैं कपूर को जलाना शुभ माना जाता है। तो शाम के समय आप इस tips को अपना करके अपने घर के जो छोटे छोटे कीड़े मकोड़े होते हैं और मच्छर मक्खी होते हैं उनको भी दूर भगा सकते हैं। तो इस तरह से आप kitchen में या कमरे में कहीं भी आप इसको रख सकते हैं। आशा करती हूँ आज की ये छोटी छोटी tips आप लोगों को ज़रूर पसंद आई होंगी। पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करना और अपनों के साथ शेयर ज़रूर करना और मुझे कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलना। Thanks for watching. धन्यवाद। फिर।